C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा आठ की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। ये है अध्याय नौ, बीजीय व्यंजक एवं सर्वसमिकाएँ। पृष्ठ संख्या 150 9.7 एक पदी को एक पदी से गुणा करना। 9.7.1 दो एक पदियों को गुणा करना। हम प्रारंभ करते हैं। चार गुणा x बराबर है x जमा x जमा x जमा x बराबर है चार एक्स से, जो पहले सीख चुके हैं। इसी प्रकार चार गुणा कोष्टक में तीन एक्स बराबर है तीन एक्स जमा तीन एक्स जमा तीन एक्स जमा तीन एक्स बराबर है बारह एक्स। अब निम्नलिखित गुणनफलों पर विचार कीजिए। एक, x गुणा तीन वाई बराबर है x गुणा तीन गुणा y बराबर है तीन गुणा x गुणा y बराबर है तीन एक्स वाई। दो, पाँच एक्स गुणा तीन वाई बराबर है पाँच गुणा x गुणा तीन गुणा y बराबर है पाँच गुणा तीन गुणा x गुणा y बराबर है पंद्रह एक्स वाई। तीन, पाँच एक्स गुणा कोष्ठक में घटा तीन वाई बराबर है पाँच गुणा x गुणा कोष्ठक में घटा तीन गुणा y बराबर है पाँच गुणा कोष्ठक में घटा तीन गुणा x गुणा y बराबर है घटा पंद्रह एक्स वाई। ध्यान दीजिए एक पदियों के तीनों गुणनफल तीन एक्स वाई, पंद्रह एक्स वाई घटा पंद्रह एक्स वाई भी एक पदी हैं। कुछ और उपयोगी उदाहरण इस प्रकार हैं। चार, पाँच एक्स गुणा चार एक्स वर्ग बराबर है कोष्ठक में पाँच गुणा एक्स गुणा कोष्ठक में x गुणा एक्स वर्ग बराबर है बीस गुणा x की घात तीन बराबर है बीस एक्स की घात तीन। नोट कीजिए पाँच गुणा चार बराबर है बीस, अर्थात गुणनफल का गुणांक बराबर है प्रथम एक पदी का गुणांक गुणा द्वितीय एक पदी का गुणांक और x गुणा x वर्ग बराबर है x की घात तीन, अर्थात गुणनफल का बीजीय गुणनखंड बराबर है प्रथम एक पदी का बीजीय गुणनखंड गुणा द्वितीय एक पदी का बीजीय गुणनखंड।
पाँच पाँच एक्स गुणा कोष्ठक में घटा चार एक्स वाई जेड बराबर है कोष्ठक में पाँच गुणा घटा चार गुणा कोष्ठक में x गुणा एक्स वाई जेड बराबर है घटा बीस गुणा कोष्ठक में x गुणा x गुणा वाई जेड बराबर है घटा बीस एक्स वर्ग वाई जेड। ध्यान दीजिए कि हमने दोनों एक पदियों के बीजीय भागों के विभिन्न चरों की घातों को कैसे इकट्ठा किया है। ऐसा करने के लिए हमने घातों के नियमों का उपयोग किया है। नौ दशमलव सात दशमलव दो, तीन अथवा अधिक एक पदियों को गुणा करना। निम्नलिखित उदाहरणों पर विचार कीजिए। एक, दो एक्स गुणा पाँच वाई गुणा सात जेड बराबर है कोष्ठक में दो एक्स गुणा पाँच वाई गुणा सात जेड बराबर है दस एक्स वाई गुणा सात जेड बराबर है सत्तर एक्स वाई जेड। दो, चार एक्स वाई गुणा पाँच एक्स वर्ग वाई वर्ग गुणा छः एक्स की घात तीन वाई की घात तीन बराबर है कोष्ठक में चार एक्स वाई गुणा पाँच एक्स वर्ग वाई वर्ग गुणा छः एक्स की घात तीन वाई की घात तीन बराबर है बीस एक्स की घात तीन वाई की घात तीन गुणा छः एक्स की घात तीन वाई की घात तीन बराबर है एक सौ बीस एक्स की घात तीन वाई की घात तीन गुणा एक्स की घात तीन वाई की घात तीन बराबर है एक सौ बीस कोष्ठक में x की घात तीन गुणा x की घात तीन गुणा कोष्ठक में y की घात तीन गुणा y की घात तीन बराबर है एक सौ बीस x की घात छः गुणा y की घात छः बराबर है एक सौ बीस x की घात छः y की घात छः। यह स्पष्ट है कि हम सर्वप्रथम पहले दो एक पदियों को गुणा करते हैं और इस प्रकार गुणनफल के रूप में प्राप्त एक पदी को तीसरे एक पदी से गुणा करते हैं। बहुसंख्या एक पदियों को गुणा करने के लिए इस विधि का विस्तार किया जा सकता है। पृष्ठ संख्या एक सौ इक्यावन। प्रयास कीजिए। चार एक्स गुणा पाँच वाई गुणा सात जेड ज्ञात कीजिए। सर्वप्रथम चार एक्स गुणा पाँच वाई ज्ञात कीजिए और फिर उसे सात जेड से गुणा कीजिए अथवा सर्वप्रथम पाँच वाई गुणा सात जेड ज्ञात कीजिए और इसे चार एक्स से गुणा कीजिए। क्या परिणाम एक जैसा है? आप क्या विचार करते हैं? क्या गुणा करते समय क्रम का महत्व है?
हम दूसरे तरीके से भी इस गुणनफल को ज्ञात कर सकते हैं। चार एक्स वाई गुणा पाँच एक्स वर्ग वाई वर्ग गुणा छह एक्स की घात तीन वाई की घात तीन बराबर है कोष्ठक में चार गुणा पाँच गुणा एक्स गुणा कोष्ठक में x गुणा एक्स वर्ग गुणा एक्स की घात तीन गुणा कोष्ठक में y गुणा y वर्ग गुणा y की घात तीन बराबर है 120 x की घात छह y की घात छह। उदाहरण तीन, एक आयत के जिसकी लंबाई और चौड़ाई दी हुई है, क्षेत्रफल की सारणी को पूरा कीजिए। हल, इस सारणी में तीन स्तंभ हैं, लंबाई, चौड़ाई और क्षेत्रफल। पंक्ति एक, तीन एक्स, पाँच वाई, तीन एक्स गुणा पाँच वाई बराबर है पंद्रह एक्स वाई। पंक्ति दो, नौ वाई, चार वाई वर्ग, रिक्त स्थान। पंक्ति तीन, चार ए बी, पाँच बी सी, रिक्त स्थान। पंक्ति चार, दो एल वर्ग एम, तीन एल एम वर्ग, रिक्त स्थान। उदाहरण चार, निम्नलिखित सारणी में तीन आयताकार बक्सों की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई दी हुई हैं। प्रत्येक का आयतन ज्ञात कीजिए। यहाँ पर एक सारणी बनी है। इस सारणी में तीन स्तंभ हैं, लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई। पंक्ति एक, दो ए एक्स, तीन बी वाई, पाँच सी जेड। पंक्ति दो, एम वर्ग एन, एन वर्ग पी, पी वर्ग एम। पंक्ति तीन, दो क्यू, चार क्यू वर्ग, आठ क्यू की घात तीन। हल, आयतन बराबर है लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई, अतः एक आयतन बराबर है कोष्ठक में दो ए एक्स गुणा कोष्ठक में तीन बी वाई गुणा कोष्ठक में पाँच सी जेड बराबर है दो गुणा तीन गुणा पाँच गुणा कोष्ठक में ए एक्स गुणा कोष्ठक में बी वाई गुणा कोष्ठक में सी जेड बराबर है तीस A B C X Y Z. तो आयतन एम वर्ग एन गुणा एन वर्ग पी गुणा पी वर्ग एम बराबर है कोष्ठक में एम वर्ग गुणा एम गुणा कोष्ठक में एन गुणा एन वर्ग गुणा कोष्ठक में पी गुणा पी वर्ग बराबर है एम की घात तीन, एन की घात तीन, पी की घात तीन।
तीन, आयतन बराबर है दो क्यू गुणा चार क्यू वर्ग गुणा आठ क्यू की घात तीन बराबर है दो गुणा चार गुणा आठ गुणा क्यू गुणा क्यू वर्ग गुणा क्यू की घात तीन बराबर है चौसठ क्यू की घात छह। प्रश्नावली नौ दशमलव दो, एक, निम्नलिखित एक पदी युग्मों का गुणनफल ज्ञात कीजिए। एक, चार और सात पी, दो घटा चार पी और सात पी, तीन घटा चार पी और सात पी क्यू, चार चार पी की घात तीन और घटा तीन पी, पाँच, चार पी और शून्य। दो, निम्नलिखित एक पदी युग्मों के रूप में लंबाई एवं चौड़ाई रखने वाले आयतों का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। कोष्ठक में P अल्पविराम Q, कोष्ठक में 10 m अल्पविराम 5 n, कोष्ठक में 20 x वर्ग अल्पविराम 5 y वर्ग, कोष्ठक में 4x अल्पविराम 3x वर्ग, कोष्ठक में 3 mn अल्पविराम 4 np। पृष्ठ संख्या एक सौ बावन। तीन, गुणनफलों की सारणी को पूरा कीजिए। यहाँ पर एक सारणी बनी है। इस सारणी में छह स्तंभ हैं और छह पंक्तियाँ हैं। स्तंभ हमें प्रथम एक पदी के बारे में जानकारी देते हैं। पंक्तियाँ हमें द्वितीय एक पदी के बारे में जानकारी देती हैं। स्तंभ इस प्रकार हैं। दो एक्स घटा पांच वाई, तीन एक्स वर्ग घटा चार एक्स वाई, सात एक्स वर्ग वाई घटा नौ एक्स वर्ग वाई वर्ग। पंक्तियाँ इस प्रकार हैं। दो एक्स, चार एक्स वर्ग, इसके आगे पाँच रिक्त स्थान। पंक्ति दो, घटा पाँच वाई, इसके बाद दो रिक्त स्थान, घटा पंद्रह एक्स वर्ग वाई, इसके बाद तीन रिक्त स्थान। पंक्ति तीन तीन एक्स वर्ग, इसके बाद छह रिक्त स्थान। पंक्ति चार, घटा चार एक्स वाई, इसके बाद छह रिक्त स्थान। पंक्ति पाँच, सात एक्स वर्ग वाई, इसके बाद छह रिक्त स्थान।
पंक्ति छः घटा नौ एक्स वर्ग वाई वर्ग, इसके बाद छह रिक्त स्थान। चार, ऐसे घना आकार बक्सों का आयतन ज्ञात कीजिए जिनकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई क्रमशः निम्नलिखित हैं। एक, पाँच ए, तीन ए वर्ग, सात ए की घात चार, दो दो पी, चार क्यू, आठ आर, तीन एक्स वाई, दो एक्स वर्ग वाई, दो एक्स वाई वर्ग, चार ए, दो बी, तीन सी। नौ, निम्नलिखित का गुणनफल ज्ञात कीजिए। एक, X Y Y Z Z X, दो, ए, घटा ए वर्ग, ए की घात तीन तीन, दो, चार वाई, आठ वाई वर्ग, सोलह वाई की घात तीन, चार ए, दो बी, तीन सी, छह ए बी सी, पाँच एम घटा M N M N P. नौ दशमलव आठ, एक पदी को बहुपद से गुणा करना। नौ दशमलव आठ दशमलव एक एक पदी को द्विपद से गुणा करना। आइए एक पदी तीन एक्स को द्विपद पाँच वाई जमा दो से गुणा करते हैं, अर्थात तीन एक्स गुणा कोष्ठक में पाँच वाई जमा दो ज्ञात करते हैं। स्मरण कीजिए कि तीन एक्स और कोष्ठक में पाँच वाई जमा दो संख्याओं को निरूपित करते हैं, इसलिए विवरण के नियम का उपयोग करते हुए तीन एक्स गुणा कोष्ठक में पाँच वाई जमा दो बराबर है कोष्ठक में तीन एक्स गुणा पाँच वाई जमा कोष्ठक में तीन एक्स गुणा दो बराबर है पंद्रह एक्स वाई जमा छह एक्स। यहाँ पर एक लड़के का चित्र बना है। वह कह रहा है, एक पदी और द्विपद का गुणा द्विपद होता है। हम सामान्यतः अपने परिकलनों में वितरण के नियम का उपयोग करते हैं। उदाहरणार्थ, सात गुणा एक सौ छह बराबर है सात गुणा कोष्ठक में सौ जमा छह बराबर है सात गुणा सौ जमा सात गुणा छह। यहाँ हमने वितरण नियम का उपयोग किया है। बराबर है सात सौ जमा बयालीस बराबर है सात सौ बयालीस, सात गुणा अड़तीस बराबर है सात गुणा कोष्ठक में चालीस घटा दो बराबर है सात गुणा चालीस घटा सात गुणा दो। यहाँ हमने वितरण नियम का उपयोग किया है।
बराबर है 280 घटा चौदह बराबर है दो सौ छियासठ। इसी प्रकार कोष्ठक में घटा तीन एक्स गुणा कोष्ठक में घटा पाँच वाई जमा दो बराबर है कोष्ठक में घटा तीन एक्स गुणा कोष्ठक में घटा पाँच वाई जमा कोष्ठक में घटा तीन एक्स गुणा कोष्ठक में दो बराबर है पंद्रह एक्स वाई घटा छः एक्स और पाँच एक्स वाई गुणा कोष्ठक में वाई वर्ग जमा तीन बराबर है कोष्ठक में पाँच एक्स वाई गुणा वाई वर्ग जमा कोष्ठक में पाँच एक्स वाई गुणा तीन बराबर है पाँच एक्स वाई की घात तीन जमा पंद्रह एक्स वाई। द्विपद एवं एकपदी के गुणनफल के बारे में आपका क्या विचार है? उदाहरणार्थ, कोष्ठक में पाँच वाई जमा दो गुणा तीन एक्स बराबर है प्रश्न चिन्ह। हम सात गुणा तीन बराबर है तीन गुणा सात अथवा व्यापक रूप से ए गुणा बी बराबर है बी गुणा ए के रूप में क्रम विनिमय नियम का उपयोग कर सकते हैं। इस प्रकार कोष्ठक में पाँच वाई जमा दो गुणा तीन एक्स बराबर है तीन एक्स गुणा कोष्ठक में पाँच वाई जमा दो बराबर है पंद्रह एक्स वाई जमा छह एक्स। पृष्ठ संख्या एक सौ तिरपन। प्रयास कीजिए, गुणनफल ज्ञात कीजिए। एक, दो एक्स कोष्ठक में तीन एक्स जमा पाँच एक्स वाई, दो ए वर्ग कोष्ठक में दो ए बी घटा पाँच सी, नौ दशमलव आठ दशमलव दो, एक पदी को त्रिपद से गुणा करना। तीन पी गुणा कोष्ठक में चार पी वर्ग जमा पाँच पी जमा सात लीजिए। पहले की तरह हम वितरण नियम का उपयोग कर सकते हैं। तीन पी गुणा कोष्ठक में चार पी वर्ग जमा पाँच पी जमा सात बराबर है कोष्ठक में तीन पी गुणा चार पी वर्ग जमा कोष्ठक में तीन पी गुणा पाँच पी जमा कोष्ठक में तीन पी गुणा सात बराबर है बारह पी की घात तीन जमा पंद्रह पी की घात दो जमा इक्कीस पी। त्रिपद के प्रत्येक पद को एक पदी से गुणा कीजिए और गुणनफल को जोड़ दीजिए। विचार कीजिए, वितरण नियम के उपयोग से हम एक पद का एक पद के साथ गुणन करने में सक्षम हैं।
प्रयास कीजिए कोष्ठक में चार पी वर्ग जमा पाँच पी जमा सात गुणा तीन पी का गुणनफल ज्ञात कीजिए। उदाहरण पाँच, व्यंजकों को सरल कीजिए और निर्देशानुसार मान ज्ञात कीजिए। एक, x कोष्ठक में x घटा तीन जमा दो, x बराबर है एक के लिए। दो, तीन y कोष्ठक में दो y घटा सात घटा तीन कोष्ठक में y घटा चार घटा तिरसठ y बराबर है घटा दो के लिए। हल एक, x कोष्ठक में x घटा तीन जमा दो बराबर है x वर्ग घटा तीन x जमा दो, x बराबर है एक के लिए x वर्ग घटा तीन x जमा दो बराबर है एक वर्ग घटा तीन कोष्ठक में एक जमा दो बराबर है एक घटा तीन जमा दो बराबर है तीन घटा तीन बराबर है शून्य। दो, तीन वाई कोष्ठक में दो वाई घटा सात घटा तीन कोष्ठक में y घटा चार घटा तिरसठ बराबर है छह वाई वर्ग घटा इक्कीस वाई घटा तीन वाई जमा बारह घटा तिरसठ बराबर है छह वाई वर्ग घटा चौबीस वाई घटा इक्यावन। Y बराबर है घटा दो के लिए छह वाई वर्ग घटा चौबीस वाई घटा इक्यावन बराबर है छह। कोष्ठक में घटा दो का वर्ग घटा चौबीस कोष्ठक में घटा दो घटा इक्यावन बराबर है छह गुणा चार जमा चौबीस गुणा दो जमा इक्यावन बराबर है चौबीस जमा अड़तालीस घटा इक्यावन बराबर है बहत्तर घटा इक्यावन बराबर है इक्कीस। उदाहरण छः, जोड़िए। एक, पाँच एम कोष्ठक में तीन घटा एम एवं छः एम वर्ग घटा तेरह एम। दो, चार वाई कोष्ठक में तीन वाई वर्ग जमा पाँच वाई घटा सात एवं दो कोष्ठक में y की घात तीन घटा चार वाई वर्ग जमा पाँच। हल एक, प्रथम व्यंजक पाँच एम कोष्ठक में तीन घटा एम बराबर है कोष्ठक में पाँच एम गुणा तीन घटा कोष्ठक में पाँच एम गुणा एम बराबर है पंद्रह एम घटा पाँच एम वर्ग। अब द्वितीय व्यंजक जोड़ने पर पंद्रह एम घटा पाँच एम वर्ग जमा छः एम वर्ग घटा तेरह एम बराबर है एम वर्ग जमा दो एम।
दो, प्रथम व्यंजक बराबर है चार वाई कोष्ठक में तीन वाई वर्ग जमा पांच वाई घटा सात बराबर है कोष्ठक में चार वाई गुणा तीन वाई वर्ग जमा कोष्ठक में चार वाई गुणा पांच वाई जमा कोष्ठक में चार वाई गुणा घटा सात बराबर है बारह वाई की घात तीन जमा बीस वाई वर्ग घटा अट्ठाईस वाई। द्वितीय व्यंजक बराबर है दो कोष्ठक में y की घात तीन घटा चार वाई वर्ग जमा पांच बराबर है दो y की घात तीन जमा दो गुणा कोष्ठक में घटा चार वाई वर्ग जमा दो गुणा पांच बराबर है दो वाई की घात तीन घटा आठ वाई वर्ग जमा दस। दोनों व्यंजकों को जोड़ने पर बारह वाई की घात तीन जमा बीस वाई वर्ग घटा अट्ठाईस वाई जमा दो वाई की घात तीन घटा आठ वाई वर्ग जमा दस, इसके नीचे एक रेखा, चौदह वाई की घात तीन जमा बारह वाई वर्ग घटा अट्ठाईस वाई जमा दस। पृष्ठ संख्या एक सौ चौवन, उदाहरण सात। दो पी क्यू कोष्ठक में पी जमा क्यू में से तीन पी क्यू कोष्ठक में पी घटा क्यू को घटाइए। हल हम प्राप्त करते हैं तीन पी क्यू कोष्ठक में पी घटा क्यू बराबर है तीन पी वर्ग क्यू घटा तीन पी क्यू वर्ग और दो पी क्यू कोष्ठक में पी जमा क्यू बराबर है दो पी वर्ग क्यू जमा दो पी क्यू वर्ग। घटाने पर दो पी वर्ग क्यू जमा दो पी क्यू वर्ग, इसके नीचे तीन पी वर्ग क्यू घटा तीन पी क्यू वर्ग, इसके नीचे घटा जमा, उसके नीचे एक रेखा, रेखा के नीचे घटा पी वर्ग क्यू जमा पांच पी क्यू वर्ग। प्रश्नावली नौ दशमलव तीन निम्नलिखित युग्मों में प्रत्येक के व्यंजकों का गुणन कीजिए। एक, चार पी और क्यू जमा आर, दो ए बी और ए घटा बी, तीन ए जमा बी और सात ए वर्ग बी वर्ग, चार ए वर्ग घटा नौ और चार ए, पांच पी क्यू जमा क्यू आर जमा आर पी और शून्य। सारणी पूरा कीजिए। इस सारणी में तीन स्तंभ हैं, प्रथम व्यंजक, द्वितीय व्यंजक और गुणनफल। पंक्ति एक, ए बी जमा सी जमा डी, रिक्त स्थान। पंक्ति दो, एक्स जमा वाई घटा पांच, पांच एक्स वाई, रिक्त स्थान।
पंक्ति तीन, पी छह पी वर्ग घटा सात पी जमा पाँच, रिक्त स्थान। पंक्ति चार चार पी वर्ग क्यू वर्ग, पी वर्ग घटा क्यू वर्ग, रिक्त स्थान। पंक्ति पाँच, ए जमा बी जमा सी, ए बी सी, रिक्त स्थान। तीन, गुणनफल ज्ञात कीजिए। एक, कोष्ठक में ए वर्ग गुणा कोष्ठक में दो ए की घात बाईस गुणा कोष्ठक में चार ए की घात छब्बीस। दो, कोष्ठक में दो बटा तीन एक्स वाई गुणा कोष्ठक में घटा नौ बटा दस एक्स वर्ग वाई वर्ग। तीन, कोष्ठक में घटा दस बटा तीन पी क्यू की घात तीन गुणा कोष्ठक में छह बटा पाँच पी की घात तीन क्यू। चार, एक्स गुणा एक्स वर्ग गुणा एक्स की घात तीन गुणा एक्स की घात चार। चार ए तीन एक्स कोष्ठक में चार एक्स घटा पाँच जमा तीन को सरल कीजिए और एक एक्स बराबर है तीन एवं एक्स बराबर है एक बटा दो के लिए इसका मान ज्ञात कीजिए। बी ए कोष्ठक में ए वर्ग जमा ए जमा एक जमा पाँच को सरल कीजिए और एक ए बराबर है शून्य, दो ए बराबर है एक एवं तीन ए बराबर है घटा एक के लिए इसका मान ज्ञात कीजिए। पाँच ए पी कोष्ठक में पी घटा क्यू क्यू कोष्ठक में क्यू घटा आर एवं आर कोष्ठक में आर घटा पी को जोड़िए। बी दो एक्स कोष्ठक में z घटा x घटा y एवं दो y कोष्ठक में z घटा y घटा x को जोड़िए। सी चार एल कोष्ठक में दस एन घटा तीन एम जमा दो एल में से तीन एल कोष्ठक में एल घटा चार एम जमा पाँच एन को घटाइए। डी चार सी कोष्ठक में घटा ए जमा बी जमा सी में से तीन ए कोष्ठक में ए जमा बी जमा सी घटा दो बी कोष्ठक में ए घटा बी जमा सी को घटाइए।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा आठ की गणित की ध्वनि पुस्तक का पाठ। वाचन स्वर आकाश आहूजा, तकनीकी समन्वयक बटलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक
शानू मुक्सीम।
निर्माण सहयोग रुचि शर्मा, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.